हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम, welcome to Rumana's kitchen. आज हम बनाएंगे सिर्फ 1 कप दूध से ज़बरदस्त mithai.
और यकीन मानिए, अगर आपने ये वाली recipe एक बार ट्राई कर ली तो इस mithai को आप बार बार बनाओगे। ना तो इसमें हम कोई मावा यूज़ करने वाले हैं, ना ही कोई चाशनी का यूज़ करने वाले हैं। बनाना बहुत ही आसान है। इसे बनाने में आपको ज़्यादा टाइम भी नहीं लगने वाला। उम्मीद करती हूँ आज आपको ये स्वादिष्ट सी recipe बहुत अच्छी लगने वाली है। ये mithai सिर्फ मैंने तीन इंग्रेडिएंट से बनाई है और ये बहुत ही झटपट बन जाती है, इसमें कोई तामझाम नहीं है। recipe अच्छी लगे तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा। और चलिए तो फटाफट हम mithai बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने नॉन स्टिक पैन ले लिया है। ये mithai बनाने के लिए नॉन स्टिक पैन का ही यूज़ कीजिएगा। यहाँ पर 1 कप भरकर दूध ले लेना है। ये थोड़ा छोटा कप था, मेज़रमेंट के अकॉर्डिंग ये 1 कप भरकर हो रहा है। और इसे बहुत ही अच्छी तरीके से गर्म कर लेना है। गर्म हो जाए उसके बाद 1 कप भरकर पाउडर शुगर ऐड कर देनी है और इसे बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। और ये शुगर मेल्ट हो जाए अच्छी तरह से, उसके बाद हमें 1 कप भरकर मिल्क पाउडर ऐड कर देना है। मिल्क पाउडर आप कोई भी कंपनी का ले सकते हो और इसे बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। आप देखोगे थोड़ी देर में ही मिल्क पाउडर इसके अंदर घुलने लगता है और बहुत ही अच्छी तरीके से मेल्ट हो जाता है। गैस का फ्लेम स्लो ही रखना है और इसे थोड़ी देर के लिए चलाते रहना है। ये गुठली बन, बनी हुई आप देख सकते हैं, गुठली छूट जाए वहाँ तक हमें इसे, इसे हिलाना है। और इसके लिए आप एक काम कर सकते हो, विस्कर ले लेना है। विस्कर की हेल्प से करोगे तो बहुत ही फटाफट से ये जो गुठली बनी है वो निकल जाएगी। और आप देख सकते हो, देखिए ये गुठली वगैरह बिल्कुल डिजॉल्व हो चुकी है और यहाँ पर थोड़ा-थोड़ा गाढ़ा होने का स्टार्ट हो चुका है। इस पॉइंट पर हम क्या करेंगे, 1 टीस्पून के करीब इलायची पाउडर ऐड कर देना है फ्रेंड्स और इसे बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। गैस का फ्लेम स्लो ही रखना है ताकि ये चिपक ना जाए और बस इसे चलाते रहना है, कंटिन्यूसली इसे चलाना है। आप देख सकते हो ये थोड़ा-थोड़ा गाढ़ा होने लगा है और अब तो देखिए इसने फ्राई पैन भी छोड़ दिया है। इस पॉइंट पर हमें 1 टेबलस्पून भरकर घी ऐड कर देना है। देखिए आप देख सकते हो फ्रेंड्स, इसने पूरी फ्राई पैन छोड़ दी है। और ये देखिए हमारा इंस्टेंट मावा बन के रेडी हो चुका है, जो हम पेड़े मंगाते हैं बाज़ार से, बस वही मावा रेडी हुआ है फ्रेंड्स, जो घर में बच्चे बड़े सभी शौक से खाते हैं। देखिए बस इसे थोड़ा ठंडा करने के लिए, सेट होने के लिए हम ऐसे ही छोड़ देंगे। ये रूम टेम्परेचर पर आ चुका है, ठंडा हो चुका है और ये डो के फॉर्म में पूरा आ चुका है, आप देख सकते हो। और फ्रेंड्स ये mithai बहुत ही झटपट रेडी हो जाती है। मैंने हाथ पे थोड़ा घी लगा दिया है और बस इसे वीडियो में दिखा रही हूँ, ऐसे ही आपको रोल बना लेना है और इसके पीसेस कट कर लेना है। 2 पीसेस में मैंने डिवाइड कर दिया है और ये रोल बहुत ही आसानी से बन जाते हैं। और एक रोल पर फ्रेंड्स मैंने क्या किया है, फूड कलर ऐड कर दिया है। ये टोटली ऑप्शनल है। मैंने यहाँ पर पिंक कलर ऐड किया है।
क्योंकि ये लुक वाइज भी अच्छा लगता है फ्रेंड्स। और त्योहारों की सीज़न चल रही है तो थोड़ा अट्रैक्टिव होगा तो खाने का भी मज़ा आएगा। और देखिए बस ये रोल जो मैं दिखा रही हूँ आपको, देखिए दोनों को स्टिक कर देना है, बहुत ही अच्छी तरीके से शेप दे देना है।
इसे
आप जो शेप चाहो उसे दे सकते हो। और इसे थोड़ी देर के लिए हमें फ्रीज में सेट होने के लिए रख देंगे। फ़ूड कलर टोटली ऑप्शनल है, आप चाहो तो इसके सिंपल पेड़े भी बना सकते हो। और अगर आप कलर यूज़ करना चाहते हो फ़ूड कलर, तो कोई सा भी कलर आप यूज़ कर सकते हो। यहाँ पर सिल्वर वर्क आता है फ्रेंड्स, वो मैंने इसके ऊपर स्टिक कर दिया है, इससे ये मिठाई और भी अट्रैक्टिव लगेगी। देखिए सिल्वर वर्क लगाने के बाद पाँच मिनट के लिए इसे फ्रीज में रख देना है।
और देख।
देखिए फ्रेंड्स, ये मैं आपको दिखा रही हूँ, देखिए कितनी ज़बरदस्त सी मिठाई बन के रेडी है। सिर्फ तीन से चार इंग्रेडिएंट्स यूज़ हुए हैं इसमें और ये बहुत ही ज़बरदस्त सी मिठाई बन के रेडी हुई है और बहुत ही टेस्टी और यमी बनती है फ्रेंड्स। जो हम बाजार से पेड़े ला के खाते हैं बहुत शौक से, बस वही टेस्ट आने वाला है, लेकिन इसका लुक मैंने डिफरेंट बना दिया है जो देखने में अट्रैक्टिव लगे और खाने में बहुत ही टेस्टी। और देखिए यहाँ पर मैंने पीसेस कट कर लिए हैं और आपको मैं दिखा रही हूँ, देखिए कितने ज़बरदस्त से पीस रेडी हो चुके हैं। और यहाँ पर मेरे पास हार्ट शेप की चॉकलेट्स थी, वो मैंने यहाँ पर डेकोरेट कर दी है। और इसके आजू बाजू फ्रेंड्स पिस्ता, काजू, जो भी आपके पास ड्राई फ्रूट अवेलेबल हो, वो जिन्हें जिन्हें बारीक कट करके इसका डेकोरेट कर दीजिए। और ये देखिए ज़बरदस्ती मिठाई बनके रेडी हो चुकी है, मुंह में घुल जाने वाली ज़बरदस्ती मिठाई बनके रेडी हुई है। तो कभी भी घर पे मेहमान आ जाते हैं या आपका कुछ मीठा खाने का मन करता है और बिना मावा के आप मावे जैसी मिठाई बनाना चाहते हैं तो ये recipe ज़रूर ट्राई कीजिएगा। यहाँ पर मैंने जो ड्राई फ्रूट का पाउडर आता है वो मैंने स्प्रिंकल कर दिया है सारी मिठाइयों के ऊपर, ताकि ये और भी अट्रैक्टिव लगे। और आप देख सकते हो कितनी ज़्यादा अट्रैक्टिव लग रही है और मैं तोड़ के भी दिखा रही हूँ आपको, देख लीजिए ये बहुत ही सॉफ्ट, यम्मी एंड टेस्टी बनती है। और सेम आप बाजार से मंगाते हो पेड़े, उसका ही टेस्ट आने वाला है। चलिए हम मिलेंगे दूसरी नेक्स्ट recipe के साथ। Thank you for watching. अस्सलाम वालेकुम।